हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो, दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ जो कि ईजिली आप अपने घर में बना सकते हैं। आज मैं आपको ये बताऊंगी कि नॉर्मल कॉफ़ी से आप किस तरीके से डाइट रेडी करें जिससे कि आप अपने बालों को यहाँ पे अगर रात में अप्लाई करते हैं तो सुबह, और सुबह अप्लाई करते हैं तो रात में आपके बाल काले हो जाएंगे। यानी कि जिनके बाल कम उम्र में सफ़ेद हो रहे हैं या फिर जिनके बालों जिनके बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हैं और उनके बाल वाइट हो रहे हैं, उनके बाल एक दिन में ही यहाँ पे काले नज़र आएंगे आपको इस रेमेडी से। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो में बने रहने के लिए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर भी कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा ताकि लोग अपने बालों को एक दिन में ही काले कर सकें, वाइट हेयर यानी सफ़ेद बालों को ग्रे हेयर को यहाँ पे कन्वर्ट कर सकें। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको लेना है लोहे का बर्तन एंड इसके बाद आपको लेना है यहाँ पे कॉफ़ी का पानी। इस तरीके से कॉफ़ी को आपको दो से तीन चम्मच कॉफ़ी को एक एक गिलास पानी में डाल के रख लेना है। मैंने यहाँ पे नेस्कैफे लिया है, आप कोई भी ब्रांड का कॉफ़ी ले सकते हैं। आप इंस्टेंट कॉफ़ी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे ब्रू का ब्रांड ले सकते हैं, कोई भी ब्रांड ले सकते हैं। इस पानी को आपको लोहे के बर्तन में डाल देना है। चूँकि हमें अपने बालों को काला करने के लिए ये रेमेडी बना रहे हैं, सो आपको यहाँ पे लोहे का बर्तन इस्तेमाल करना है। लोहे का कोई भी गहरा बर्तन हो तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपके पास कढ़ाई हो तभी इस्तेमाल करें। एंड इसको आपको गैस के फ्लेम को ऑन कर लिया है एंड अच्छे से बॉइलिंग आने देना है। कंटिन्यूस इसको बॉयल आने देना है और साथ ही साथ चलाते रहना है बीच बीच में। एंड अच्छे से ये जब दो से तीन बार अच्छे से बॉइलिंग हो जाएगा तब आपको इसमें पाउडर ऐड करने हैं। सो आप देख सकते हैं कॉफ़ी हमारी यहाँ पे बिल्कुल कलर चेंज हो गया है। अब आपको इसमें ऐड करना है आंवला पाउडर। सो डेढ़ चम्मच यहाँ पे आंवला पाउडर मैंने ऐड किया। मेरा आंवला घर का है, अगर आपका मार्केट का है या फिर घर का है कोई भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे इस्तेमाल करना है कलौंजी, मेथी, तिल, इन सब का मिश्रण किया हुआ पाउडर जो कि मैंने बना के रखा था। अगर आपके पास नहीं है तो आप अलग-अलग से इनका पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर आपने बना के रखा है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन दोनों को अच्छे से आपको यहाँ पर मिक्स कर देना है पानी के साथ और कंटिन्यूस इसको बॉयल करना है ताकि हमारा जो मिश्रण है यानी कि पाउडर है वो भी आपस में पानी में मिक्स हो जाए, कॉफ़ी के साथ मिक्स हो जाए और इसकी कंसिस्टेंसी यहाँ पे थोड़ी सी थोड़ी सी थिक हो जाए। तो कंटिन्यूस आपको इस तरीके से चलाना है। आप देख सकते हैं लगातार बॉइलिंग हो रही है और पानी भी हमारा धीरे-धीरे यहाँ पे रिड्यूस होना शुरू हो गया है।
सो, अब आपको इसमें ऐड करना है indigo powder. Indigo powder as a nail powder, जिसे विदाउट केमिकल के ये नेचुरल डाई का काम करता है। और डाई का जब नाम इस्तेमाल होता है तो लोग सोचते हैं कि बाहर का केमिकल वाला डाई है। सो ये केमिकल वाला डाई नहीं है, आप इसको परचेज़ करके इसको इस्तेमाल करके देख सकते हैं। ये बिल्कुल 100% विदाउट केमिकल का होता है और ये 100% नेचुरल डाई का काम करता है। ये आपके बालों को एक बार में ही काला कर देता है। अगर आप इसको अच्छे से प्रिपरेशन करके अप्लाई कर रहे हैं, अपने बालों में सही तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं, तो यकीन मानिए आपके बाल एक ही बार में यहाँ पे काले हो जाएंगे। सो, ये इंडिगो पाउडर आपको इसमें ऐड करना है। तो पानी को थोड़ा सा हम और यहाँ पे रिड्यूस करेंगे, बॉयल करेंगे अच्छे से। सो, हमारा पानी यहाँ पे और अच्छे से बॉयल होके थोड़ा सा रिड्यूस हो गया है, यानी कि कम हो गया है, इसकी क्वांटिटी जो है वो कम हो गई है। और अब इसमें आपको ऐड करना है कि ये इंडिगो पाउडर यानी कि नील पाउडर। सो एक चम्मच मैंने यहाँ पे इंडिगो पाउडर ऐड किया और एक चम्मच और, यानी कि दो चम्मच आपको यहाँ पे इंडिगो पाउडर ऐड करना है। इसके बाद मिक्स कर लेना है। इससे ज़्यादा आपको इंडिगो पाउडर इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि इंडिगो पाउडर सोक करने में यानी कि चीज़ों को पानी को आ, के साथ सोक्ड करने में यानी कि इनको अपने अंदर लेने में बहुत ही तेज़ी से काम करता है। अगर आप इसको इसी तरीके से छोड़ देंगे तो ये बहुत जल्दी सूख जाएगा और अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में डालेंगे तो तुरंत ही पानी आपका यहाँ पे सूख जाएगा। सो आपको सिर्फ दो चम्मच इसमें ऐड करना है।
कंटिन्यूस आप चलाते रहेंगे तो कलर आप देख सकते हैं कलर इस तरीके से होता है यहाँ पे, क्योंकि इंडिगो पाउडर जिस चीज़ में मिलता है उसको काला कर देता है।
एंड इसके बाद ये देखिए लगातार इसको चलाते चलाते आपका कलर भी चेंज हो जाएगा, क्योंकि एक तो लोहे का बर्तन इस्तेमाल किया, ऊपर से इंडिगो, और इंडिगो जो हो है वो किसी भी पैक के साथ जब मिक्स किया जाता है तो उस, वो बहुत जल्दी वो सारे पैक को यहाँ पे काला कर देता है।
तो आपका ये डाई रेडी हो गई है और पानी आपको यहाँ पे ज़्यादा वो नहीं करना है, पानी उतना ही, जैसे पानी आपको यहाँ पे ज़्यादा जलाना नहीं है, क्योंकि इंडिगो पाउडर जो है वो काफ़ी से पानी को रिड्यूस करता है और सोख भी करता है।
सो, काला कर देता है यानी कि ये आपके बालों को भी काला ही रंग देगा। इंडिगो कोई और कलर नहीं देता सिवाय ब्लैक के।
तो पानी अगर आपका ज़्यादा जल जाएगा तो बालों में अप्लाई करने में प्रॉब्लम होगी।
सो, इस तरीके से आपको यहाँ पे ये हो गया है अच्छे से, यानी कि हमारी क्वांटिटी भी यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट है बालों में अप्लाई करने के लिए।
सो यहाँ पे गैस के फ्लेम को बंद कर देना है इस तरीके से। तो मैंने यहाँ पे गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है और आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी अभी भी इसकी थिक होने लगी है।
सो आपको गैस के फ्लेम को बंद कर देना है यहाँ पे। यहाँ पे मैंने बंद कर दिया गैस के फ्लेम को और इसको छोड़ देना है ठंडा होने के लिए।
तो चाहे ये कितना भी थिक हो जाए, ठंडा होने के बाद भी थिक हो जाए, तो भी आपको इसमें पानी ऐड नहीं करना है और आपको इसको ऐसे ही लगाना है।
एंड ठंडा होने के बाद आपको इसे अपने बालों में अप्लाई करना है।
इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे वन आवर के लिए एंड इसको आपको लगाना है बालों में और इसको बालों में लगा के आपको वन एंड हाफ आवर लगना है, यानी कि आपको पूरे यहाँ पे डेढ़ घंटे इसको रखना है अपने बालों में।
अप्लाई करने के एक घंटे बाद आपको इसको हेयर वॉश कर लेना है नॉर्मल पानी से। और रात में जो भी ऑयल मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि इसे बालों में लगाना चाहिए, वो ऑयल आप बना के रखिए और उसको बालों में लगाइए।
उसके बाद आपको वॉश कर लेना है।
एंड दूसरे दिन यानी कि नेक्स्ट डे आपको यहाँ पे शैम्पू कर लेना है।
एंड वॉश करते टाइम आप नॉर्मल ऐसा पानी से वॉश करेंगे, रात में ऑयलिंग करनी है।
अगर आपके पास कोई भी हर्बल शैम्पू है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, अदरवाइज़ जो भी शैम्पू आप इस्तेमाल करते हैं वही आपको इस्तेमाल करना है।
अगर आप ऑयलिंग नहीं करना चाहते तो स्किप कर सकते हैं, बट ऑयलिंग करेंगे तो एज आ बालों के कलर के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। ये बालों के कलर को स्ट्रॉन्ग करता है और जल्दी से निकलने नहीं देता।
सो इसको हम यहाँ पे छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए।
एंड दूसरे दिन आपको करना है शैम्पू, हर्बल शैम्पू करना है।
ठंडा होने के बाद ही आपको इसे अप्लाई करना है।
आप कोई ऐसा शैम्पू चूज़ कीजिए जिसमें कि सल्फेट लोरियल ना हो।
सो चलिए गाइस फिर से मिलते हैं एक और न्यू इसी तरह की वीडियो के साथ जो कि आपके बालों को परमानेंट काला रंग दे सके।
ये जो इस तरह के जो शैम्पू होते हैं उसमें झाग बहुत ज़्यादा बनता है।
तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।